Hello friends, Vinod sir's IAS में आपका स्वागत है। आज के इस लेक्चर में हम लोग पिछले तीन वर्षों के CURRENT AFFAIRS पढ़ेंगे ARTS AND CULTURE सब्जेक्ट से रिलेटेड। तो शुरू करते हैं आज का वीडियो। वीडियो शुरू करने से पहले हम लोग आज के लेक्चर के कंटेंट्स पढ़ लेते हैं। वैसे तो ये पूरे के पूरे ARTS AND CULTURE के CURRENT AFFAIRS लेक्चर सीरीज में हम लोग तकरीबन 10 टॉपिक्स स्टडी करेंगे। ये सभी टॉपिक्स आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, लेकिन आज के इस पर्टिकुलर वीडियो एपिसोड में हम लोग सिर्फ दो टॉपिक्स कवर करेंगे और बाकी अन्य टॉपिक्स हम लोग अगले लेक्चर्स में कवर करेंगे। आज के इस वीडियो लेक्चर में हम लोग जो दो टॉपिक्स पढ़ाई करने वाले हैं वो हैं Archaeological Excavations, जिन्हें हिंदी में पुरातत्व खोजें भी कहा जाता है, और दूसरा टॉपिक होगा Sculpture, जिसका मतलब होता है मूर्तिकला। तो चलिए फ्रेंड्स, आज हम लोग पहले टॉपिक के ऊपर फोकस करते हैं, Archaeological Excavations अर्थात पुरातत्व खोजें। ये टॉपिक शुरू करने से पहले मैं आपको सिर्फ एक छोटी सी बात बता दूं कि आपको इस पूरे लेक्चर के दौरान आपको सभी स्लाइड्स में या ज़्यादातर स्लाइड्स में आपको लाल रंग में हाईलाइटेड कुछ वर्ड्स नजर आएंगे। आपको उन वर्ड्स के ऊपर बहुत ही ध्यान से आपको अपना अटेंशन फोकस करना है और उनके ऊपर आपको इंटरनेट पे सर्च करके थोड़ी सी इंफॉर्मेशन आपको तीन चार लाइन में इंफॉर्मेशन आपको जुटानी है, जो कि कहीं ना कहीं आपको PRELIMS, मेंस या इंटरव्यूज में भी काम आ जाएगी। Archaeological Excavations के टॉपिक में पहला CURRENT AFFAIR है new menhirs discovered in Kerala's Udumbanchola taluk. Kerala के उडुम्बनचोला तालुक में खोजे गए हैं नए मेनहीर। तो जरा देखते हैं मेनहीर का अर्थ क्या होता है। मेनहीर का मतलब होता है मेन यानी स्टोन, पत्थर। हीर का मतलब होता है लॉन्ग, लंबा। ये दरअसल एक पश्चिमी यूरोपियन शब्द है जो प्री हिस्टोरिक टाइम्स, प्रागैतिहासिक काल में इस्तेमाल होते थे। इनका साधारण रूप से इनका अर्थ होता है खड़े पत्थर, स्टैंडिंग स्टोन्स। ये ऐसे प्रकार के स्टोन्स नॉर्मली हमें ब्रॉन्ज एजेस में देखने को मिलते हैं, जिसे हम लोग हिंदी में कांस्य युग भी कहते हैं। इन्हें या तो एक group of stones, similar stones की तरह इस्तेमाल किया जाता था, या सिर्फ एक ही पत्थर के रूप में इन्हें खड़ा करके रखकर इस्तेमाल किया जाता था।
ये उडम्बा चोला नाम की ये जो जगह है, ये दरअसल एक तालुका है। तालुका किसका? तालुका इडुक्की डिस्ट्रिक्ट। ये जो जिला है इडुक्की जिला, वहां पर ये एक छोटा सा तालुका है। कौन से राज्य में? केरल राज्य में, केरला। ये जो तालुक का जो इलाका है, ये दरअसल तमिलनाडु राज्य से अपनी बॉर्डर शेयर करता है। यहाँ पर एक बहुत ही खास बात यह है कि यहाँ पर मट्ठी कट्टन शोला नेशनल पार्क भी मौजूद है। इस फोटो में आप क्लियरली देख सकते हैं कि ये बहुत बड़ा मेनहीर है, एक बहुत ही बड़ा स्टोन है और इस स्टोन के सामने ये तीन रिसर्चर्स खड़े हैं। यहाँ पर ये सिर्फ एक ही नहीं, और भी काफी सारे मेनहीर पाए गए हैं। अब जरा देखते हैं कि ये जो नया शोध है, ये जो नई डिस्कवरी हुई है, इसका इंपॉर्टेंस क्या है। केरल में ये जो नए मेनहीर देखे गए हैं, उससे ये साबित होता है कि ये प्राचीन काल में, हिस्टोरिक टाइम्स में, ये एक बहुत ही बड़ा नेक्रोपोलिस था। नेक्रोपोलिस का मतलब होता है एक प्रकार का कब्रिस्तान, समाधि स्थल। ऐसा माना जाता है कि ये मेगालिथिक एज यानी कि महापाषाण युग का एक बहुत ही बड़ा ब्यूरियल साइट था। यहाँ पर बहुत सारे लोगों को दफन किया गया है। यहाँ पर जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज एक और जो नोटिस करने लायक है वो ये है कि यहाँ पर जो पहाड़ियां हैं वहां पर बहुत ही खूबसूरती से बनाए गए, कार्व किए गए कॉबल्ड स्टोन स्ट्रक्चर्स हैं, जिससे ये पता चलता है कि यहाँ पर ऑलरेडी एक स्ट्रक्चर्ड एग्जिस्टिंग ग्रेवयार्ड है ऑफ अ प्रीहिस्टोरिक सिविलाइजेशन। यहाँ पर जो सबसे बड़ा मेनहीर जो पाया गया है वो दरअसल 20 फुट लंबा, 6 फुट चौड़ा और मोटाई में तकरीबन 5 फुट पाया गया है। ये जितने भी मेनहीर हैं, यहाँ पर ये बात नोटिस करना बहुत ज़रूरी है कि एक बहुत ही स्पेसिफिक ज्योमेट्रिकल पैटर्न में खड़े किए गए हैं and on a wide cluster of hills. बहुत ही छोटी-छोटी पहाड़ियों में एक ज्योमेट्रिक पैटर्न में इन्हें अरेंज किया गया है। ये जितने भी स्ट्रक्चर्स हैं वो नॉर्मली ईस्ट वेस्ट डायरेक्शन में खड़े किए गए हैं।
अब ये जितने भी बड़े-बड़े पत्थर हैं वो इस प्रकार से खड़े किए गए हैं जिसे देखकर क्लियर कट ये कहा जा सकता है कि ये एक बहुत ही पुराने युग के संकेतक हैं। और ये जो ज़माना है जब ये बड़े-बड़े स्टोन्स इस्तेमाल किए गए हैं वो तकरीबन कम से कम तीन हजार साल पुराना है। ये देखिए फ्रेंड्स, ये एक दूसरा फोटो है एक दूसरे मेनहिर का, सेम उसी जगह पर पाया गया है। फ्रेंड्स, ये कुछ अन्य डिस्कवरीज जो हुई हैं हमारे देश में, ये मैं डायरेक्टली आपको होमवर्क दे रहा हूँ। अब ऐसा नहीं है कि मैंने इसे अपने स्लाइड में कवर नहीं किया है तो इनका इंपॉर्टेंस कम हो गया है। ये मैं आपको सेल्फ स्टडी के लिए दे रहा हूँ। आपको क्या करना है, सिर्फ पचास वर्ड्स में इन सभी के बारे में लिखना है और जहां जहां पर मैंने आपसे कहा है कि इन्हें प्लॉट कीजिए मैप ऑफ इंडिया पे, तो इन्हें आप प्लॉट कीजिएगा। ये आपको बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है। Next topic, Sangam era civilization site unearthed in Tamil Nadu Keezhadi town. संगम काल सभ्यता स्थल तमिलनाडु के किजाड़ी शहर में पाया गया। किजाड़ी या इसका एक दूसरा प्रोनाउंसिएशन है किलाड़ी। ये पुरातत्व खोजबीन का स्थल हाल फिलहाल ही में खोजा गया है by the joint efforts of Archaeological Survey of India as well as Tamil Nadu Archaeology Department. इन दोनों एजेंसीज ने मिलकर इसे खोजा है। यह शहर मदुरई शहर के नजदीक बसा हुआ है, on the banks of river Vaigai. Vaigai नदी के तट के किनारे ये शहर खोजा गया है। एक साहब हैं बहुत ही फेमस एपिग्राफिस्ट। एपिग्राफिस्ट यानी पूरा लेखक विशेषज्ञ, डॉक्टर वी वेदचलम। इनका ये कहना है कि ये जो किझाड़ी शहर है वो फिफ्थ सेंचुरी बीसीई से लेकर थर्ड सेंचुरी सीई इस टाइम फ्रेम के दौरान बसा हुआ था। यानी ये किझाड़ी शहर तकरीबन ढाई हजार साल से लेकर अठारह सौ साल के आसपास मौजूद था। ये देखिए फ्रेंड्स, आपके सामने मौजूद है किझाड़ी शहर में की गई बहुत ही बेहतरीन तरीके से खोजबीन का नतीजा। आप देख सकते हैं यहाँ पर ये जितने भी रिसर्चर्स हैं वो उन्होंने कितना मुश्किल से ये सब खोजबीन किया होगा। यहाँ पर कितने खूबसूरती से ये बिल्डिंग्स मौजूद थी उस ज़माने की और काफ़ी स्ट्रक्चर्ड तरीके से ये पूरा शहर ऑर्गेनाइज था।
जैसा कि आप सब जानते हैं कि इंडियन सबकॉन्टिनेंट अर्थात भारतीय उपमहाद्वीप में सबसे पहली बार शहर बसाए गए थे सिंधु नदी के किनारे। इसे ही हम आज सिंधु घाटी सभ्यता के रूप में पढ़ते हैं। इसका सबसे कॉमन नाम है हड़प्पा सिविलाइजेशन। अब रिसर्चर्स का ये कहना है कि सिंधु घाटी नदी के खत्म हो जाने के बाद दूसरी बार जो शहर बसाए गए थे वो उत्तर भारत में गंगा नदी के किनारे और दक्षिण भारत में वैगई नदी के किनारे बसाए गए थे इंसानों द्वारा। यहाँ कीलाड़ी में तमिल ब्रह्मी स्क्रिप्ट अर्थात लिपि भी पाई गई है। साइंटिस्ट का यह कहना है कि ये स्क्रिप्ट 2600 साल पुरानी हो सकती है। पहले ऐसा माना जाता था कि ये सिर्फ 2000 साल पुरानी है। यहाँ जानवरों की खेती-बाड़ी में इस्तेमाल होने के सबूत भी पाए गए हैं। कीलाड़ी में और कुछ अन्य प्रकार के आर्कियोलॉजिकल एविडेंस मिले हैं, जैसे कि skeletal bones, 48 square pits, roof tiles, ईंटों की दीवारें, मिट्टी के बर्तन वगैरह वगैरह। इस स्लाइड में आप सभी विभिन्न प्रकार के जो भी एविडेंसेस पाए गए हैं कीलाड़ी के एक्सकवेशन से, वो आप देख सकते हैं। पहले बॉक्स में आप ये देख रहे हैं यहाँ पर पाए जाने वाले बोन ऑब्जेक्ट्स, यानी इंसानों या जानवरों की हड्डियों से बनाए गए विभिन्न प्रकार के हथियार या इंस्ट्रूमेंट्स। दूसरे बॉक्स में आप देख सकते हैं शेल बैंगल्स, चूड़ियां। तीसरे बॉक्स में आप देख सकते हैं कॉपर के ऑब्जेक्ट्स, तांबे के उपकरण। और चौथे में आप देख सकते हैं लोहे के बने हुए ऑब्जेक्ट्स। ये मुझे ज्यादातर हथियारों की तरह या तीरों की तरह नजर आ रहे हैं। अब जरा हम बात करते हैं तमिल ब्रह्मी संगम काल की लिपि के बारे में, the Tamil Brahmi Sangam era script. अब ये कीलाड़ी में जो अलग-अलग प्रकार के जो भी हमें एविडेंसेस पाए गए हैं स्क्रिप्ट से रिलेटेड, उससे अब एक्सपर्ट्स अब ये कह रहे हैं कि जरूर इंडस वैली सिविलाइजेशन की स्क्रिप्ट और तमिल ब्रह्मी स्क्रिप्ट में जरूर बहुत ही ज्यादा सिमिलैरिटीज हैं और यहाँ पर बहुत ही अच्छा तगड़ा हमें एक लिंक एस्टेब्लिश करने को मिल रहा है।
ये देखिए स्टूडेंट्स, हमें ऐसे पॉट शार्ड्स मिले हैं किलाड़ी में। पॉट शार्ड्स यानी बर्तनों के या मटकों के टुकड़े, जहां पर ऐसी बहुत ही स्पेसिफिक स्क्रिप्ट हमें देखने को मिल रही है। ये तमिल ब्राह्मी स्क्रिप्ट है। अब इस नेक्स्ट स्लाइड में आप देख सकते हैं और आप कंपेयर कर सकते हैं 10 most common Brahmi letters and 10 most common Indus signs. आप खुद ही अंदाजा लगा लीजिए कि इनमें कितनी ज्यादा सिमिलैरिटीज हैं। अदर फाइंडिंग्स, अब हम लोग जरा बात करेंगे तीन दूसरे एस्पेक्ट्स की। पहले हम लोग बात करेंगे बिल्डिंग्स की। किलाड़ी में जो बिल्डिंग्स पाई गई हैं उसमें आप ये देखते हैं कि एक बहुत ही well established, well developed city structure है। वहां पर जो बिल्डिंग्स थी वहां पर बहुत ही बेहतरीन दर्जे का सुएज कैनाल फैसिलिटी भी पाई गई है। सीवेज कैनाल फैसिलिटी का मतलब होता है मल मूत्र नाली की सुविधा। अब वहां की जो बिल्डिंग्स थी वो सिरेमिक ट्यूब से बनाई गई थी। वहां पर ईंटों का भी बहुत ही बेहतरीन इस्तेमाल देखा जा सकता है। किलाड़ी की जो बिल्डिंग्स है वहां पर बहुत ही खूबसूरत दर्जे के गोल कुएं भी पाए गए हैं, जहां पर बहुत ज्यादा पानी भी रखा जा सकता था संपूर्ण भरपूर मात्रा में। दूसरी बात करेंगे हम पॉटरी की। वहां पर किलाड़ी में जो मटके बनाए गए थे वो दो प्रकार की मिट्टियों के बनाए गए थे। एक है एरेटिन और दूसरे हैं रोलेट टाइप। ये दो अलग-अलग प्रकार की शैलियां होती हैं और इसमें कुछ अलग-अलग कॉम्बिनेशन की मिट्टी का इस्तेमाल होता है मटके बनाने के लिए। अब यही सेम प्रकार की जो मिट्टी के बर्तन हैं हमें रोमन एम्पायर में भी आपको देखने मिलते हैं। इससे ये कहा जा सकता है कि जो किलाड़ी की जो सभ्यता थी उसका रोमन साम्राज्य से भी बहुत अच्छा खासा ट्रेड हुआ करता था। एक्सपर्ट्स ने वहां पर black and red parchment fragments भी खोजे हैं। इनका मतलब क्या होता है? काले और लाल रंग के चर्म पत्र। तीसरी बात करेंगे हम लोग ज्वेलरी की, यानी वो लोग किस प्रकार के ऑर्नामेंट्स पहनते थे। किलाड़ी में हमें पाए गए हैं कंचे, मार्बल्स, स्पॉन्जेस हमें पाए गए हैं, हमें ग्लास बीड्स पाई गई हैं, हमें वहां पर कॉपर शीट्स पाई गई हैं, हाथी दांत पाए गए हैं, एलिफेंट टस्क। इसके अलावा हमें कुछ खिलौने भी उसमें पाए गए हैं।
आप इस स्लाइड में देख सकते हैं जो भी हमने पिछले स्लाइड में डिस्कस किया। पहले बॉक्स में आप देख सकते हैं बहुत ही खूबसूरत दर्जे की रूलेट एरेटाइन पॉटरी, बहुत ही खूबसूरत शैली से मटके बनाए गए हैं। दूसरे बॉक्स में आप देख सकते हैं कि बहुत ही बेहतरीन दर्जे की ईंटों से वहां पर बिल्डिंग्स बनाई जाती थी किलाड़ी में। तीसरे में आप देख सकते हैं कि बिल्डिंग्स का जो पैटर्न है बनाने का वो बहुत ही बॉक्स स्टाइल में है। ये सेम प्रकार का आपको जो स्टाइल है ग्रिड पैटर्न वो आपको हड़प्पा में भी देखने को मिलता है। और फोर्थ बॉक्स में आप देख सकते हैं वहां के आभूषण, किलाड़ी में पाए गए विभिन्न प्रकार के ऑर्नामेंट्स कैसे कैसे थे, बहुत ही खूबसूरत हैं ये। इस स्लाइड में हम देखते हैं किलाड़ी में पाई गई सबसे धमाकेदार फाइंडिंग्स। पहले बॉक्स में आप देख सकते हैं गोल्ड ज्वेलरी पाई गई है किलाड़ी में। गोल्ड के बीड्स पाए गए हैं, लॉकेट पाए गए हैं, गोल्ड के बटन पाए गए हैं, नीडल पाई गई है गोल्ड की। एक और आप चीज देख सकते हैं दूसरे बॉक्स में सेम वैसे ही। तीसरे में, तीसरे बॉक्स में आप देख सकते हैं यहां पर मोहरें पाई गई हैं, स्टैम्प्स। और चौथे में आपको पासा पाया गया है। पासा यानी डाइस, जो शकुनी मामा की डाइस होती है ना, वैसी। ये है आपका सेकंड होमवर्क। आपको 50 वर्ड्स लिखने हैं साउथ इंडिया में पाई गई अलग-अलग एक्सकवेशन साइट्स के ऊपर, जैसे कि कोडुमन्नाल, सिवागलई, अड़ीचन्नलूर। इन्हें आप प्लॉट भी कीजिएगा on a map of India. आपको एक और चीज पर, बहुत ही खास चीज पर आपको 50 वर्ड्स लिख के लाने हैं, एक्सेलरेटर मास स्पेक्ट्रोमेट्री। अब ये क्या तकनीक है? बात दरअसल ये है कि किलाड़ी में हमें बहुत सारी ऐसी चीजें पाई गई जो कितनी पुरानी है इसका हम सही तरीके से अंदाजा नहीं लगा सकते, उनकी डेटिंग हम बराबर नहीं कर सकते। इसलिए हमने ऐसे कुछ 5-6 सैंपल्स अमेरिका भेजे, क्योंकि वो मशीनें नहीं हैं वहां पर, हमारे यहाँ पर। तो वहाँ अमेरिका में बहुत ही सोफिस्टिकेटेड, अ, मशीन्स हैं जिससे हम लोग ज़्यादा बेहतर किलाड़ी की फाइंडिंग्स को स्टडी कर पाएंगे। तो इसके बारे में भी आपको खास रूप से आपको लिखना है। फिर आपको अन्य होमवर्क भी दे के रखा है मैंने, ये आप ज़रूर करिएगा। फ्रेंड्स, नेक्स्ट CURRENT AFFAIRS है यूपी से। Copper and bronze age chariots tombs found in UP's Sanauli village. UP के सनौली गांव में तांबे और कांस्य युग के रथ मकबरे पाए गए।
आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने देश में सनौली नामक जो गांव है यूपी में, वहां पर आठ समाधि स्थल खोजे हैं। इसके अलावा वहां पर दो रथ चैरियट्स डिस्कवर किए हैं और अलग-अलग प्रकार के दूसरे भी हमें आर्टिफैक्ट्स मिले हैं, जिसमें शामिल हैं तीन कब्रें, कॉफिन्स, फिर हमें तलवारें पाई गई हैं, हमें खंजर पाए गए हैं, डैगर्स, हमें कोम्स पाए गए हैं, कंगे और दूसरे ऑर्नामेंट्स, आभूषण। अब ये जो तीन चैरियट्स हमें जो पाई गई हैं, उससे हमें ये पता चलता है कि यहाँ पर कोई बहुत ही शाही, कोई बहुत ही बड़े दर्जे के जो शाही खानदान के जो योद्धा थे उनको दफन किया जाता था। इससे हमें ये पता चलता है कि यहाँ पर एक बहुत ही फेमस वॉरियर क्लास यहाँ पर निवास करती थी। एस के मंजुल साहब जो एएसआई से हैं, उनका ये कहना है कि the discovery of a chariot puts us on par with other ancient civilizations of Mesopotamia, Greece, etc., where chariots were extensively used. It seems a warrior class thrived in this region in the past. उनका ये कहना है कि मेसोपोटामिया अर्थात इराक और यूनान, ग्रीस में जैसे बहुत सारे रथ वगैरह पाए गए हैं हजारों साल पुराने, वैसे हमारे यहाँ पर भी अब पाए गए हैं। इससे ये पता चलता है कि हमारी सभ्यता भी, हमारी जो उत्तर भारत में गंगा के किनारे जो बसी गई, बसाई गई जो सभ्यता है, वो बिल्कुल सेम वॉरियर क्लास टाइप की थी, योद्धा शैली की क्लास थी, बिल्कुल वेस्ट के हिसाब से। ये देखिए उस जगह का, सनौली के गांव का एक्सकवेशन साइट। इस साइट में आप देख सकते हैं यहाँ पर कुछ बिल्डिंग्स हैं, यहाँ पर कुछ वॉल फेंसेस हैं और यहाँ पर आपको रथ भी देखने को मिल सकते हैं और यहाँ पर बर्तन भी पाए गए हैं। सनौली एक पुरातत्व खोज की जगह है बागपत जिले में, यूपी में। इस जगह पर ब्रॉन्ज एज चैरियट्स पाए गए हैं, कांस्य युग के रथ। जब मैं ब्रॉन्ज एज की मैं बात करता हूं तो तकरीबन चार से पांच हजार साल पहले की मैं बात कर रहा हूं, जब ब्रॉन्ज का बहुत ज्यादा उपयोग होता था।
अब यहाँ पर ये रथ पाए जाने का इतना इंपॉर्टेंस क्यों है? यहाँ पर सनौली उन पांच गांव में से एक है जो भगवान श्री कृष्ण ने कौरवों के साथ युद्ध को टालने के लिए बातचीत करने का प्रयास किया था, जिससे कुरुक्षेत्र का युद्ध ना हो और पांडव और कौरव दोनों के दोनों सुख शांति से अपना राजपाट चला सकें। अब कुछ लोगों का ये कहना था कि ये सिर्फ एक मिथक है, लेकिन अब कांस्य युग में, कांस्य युग के ये जो रथ पाए गए हैं उससे ये बात स्पष्ट हो जाती है कि ये जो महाभारत के जो इवेंट्स हैं ये कोई मिथ्य नहीं है, ये सब वाकई में हिस्ट्री का एक अभंग हिस्सा है। आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने जो सनौली में खोजबीन की है उससे ये पता चलता है कि ये लेट हड़प्पन फेज का एक बहुत ही बेहतरीन एग्जाम्पल है। लेट हड़प्पन फेज यानी प्रौढ़ हड़प्पा चरण, यानी कि हड़प्पा सिविलाइजेशन जब समाप्त हो रही थी, ये उस दौर का एक बहुत ही बेहतरीन एग्जाम्पल है। हड़प्पा सिविलाइजेशन तकरीबन 2200 BCE, 2200 years before Christ, यानी आज से तकरीबन 4200 साल पहले समाप्त होने की कगार पर थी। इसी को ही लेट हड़प्पन फेज कहते हैं। सनौली में जो दूसरे बहुत ही बेशकीमती जो सबूत पाए गए हैं, हिस्टोरिकल एविडेंसेस पाए गए हैं, उनमें शामिल हैं थ्री चैरियट्स, तीन रथ, लेग्ड कॉफिन्स यानी कब्र जिनके पायदान हैं, ढालें पाई गई हैं, शील्ड्स, तलवारें पाई गई हैं, हेलमेट्स पाए गए हैं, मुकुट इत्यादि। एएसआई का कहना है कि यहाँ पर योद्धा श्रेणी के लोग रहते थे आज से तकरीबन 4000 साल पहले। एएसआई का यह भी कहना है कि ये साउथ एशिया की सबसे बड़ी नेक्रोपोलिस में से एक है, समाधि स्थल।
ये जो रथ पाए गए हैं, इनका शेप और साइज देखकर ऐसा लगता है कि इन्हें घोड़ों द्वारा खींचा जाता था। जो रथ का जो एक्सल है, चैसी और व्हील्स जो हैं, वो आज के जमाने के रथों के समान ही देखे जाते हैं। इस फोटो में फ्रेंड्स आपको सारी बात बहुत ही क्लियर हो जाएगी। ये एक बहुत बड़ा रथ है जिसे कुछ बहुत बड़े जानवर खींच रहे थे। यहां पर जब डीएनए टेस्टिंग हुई तो इससे क्लियर कट पता चला कि ये घोड़े की बोन्स हैं। तो यानी ये बहुत बड़े-बड़े रथ थे उस जमाने में जहां पर उन्हें घोड़ों द्वारा खींचा जाता था। अब ये साहब हैं, ये जो कुछ दवा छिड़क रहे हैं वो इसलिए छिड़क रहे हैं ताकि इसे साफ रखा जा सके इन रथों को, ताकि इनका कंटेमिनेशन और डिस्ट्रक्शन ना हो। सनौली में पाए गए कुछ वेपन्स के ये एग्जाम्पल हैं। ये ऊपर का जो आप देख रहे हैं ये दरअसल एक भाले का पॉइंट है, the point of a spear. लंबे लंबे भाले जो लांसेस वगैरह जो इस्तेमाल होते थे पहले। दूसरा आप नीचे जो देख सकते हैं ये एक छोटी तलवार है, बहुत ही जबरदस्त दिख रही है। ये एग्जैक्टली आपको सेम इसी प्रकार की तलवारें आपको दिखेंगी जो हॉलीवुड में जो पीरियोडिक फिल्म्स बनाई जाती हैं ये रोमन सिविलाइजेशन के ऊपर, उसमें भी आपको सेम प्रकार की आपको सोर्ड्स देखने को मिलेंगी। ये रहा आपका होमवर्क स्टूडेंट्स, जरूर इसे कीजिएगा। ये होमवर्क में आपको दो बहुत ही महत्वपूर्ण आपको होमवर्क करने हैं। पहला है बलुआ पत्थर से बना हुआ शिवलिंग खोजा गया है हाल ही में वियतनाम में, जो आज से तकरीबन 1100-1200 साल पुराना है। और दूसरा है 4000 साल पुराना शिवलिंग जो भवानीयाव गांव में पाया गया है, जो वाराणसी के निकट है। नेक्स्ट CURRENT AFFAIRS है DNA study from Rakhigarhi rejects Aryan invasion theory. Rakhigarhi का डीएनए अध्ययन आर्यन आक्रमण सिद्धांत को खारिज करता है।
The DNA study of skeletal remains found at a Harappan site of Rakhigarhi in Haryana shows that no Central Asian trace indicating the Aryan invasion theory was flawed and Vedic evolution was through indigenous people. अब इस CURRENT AFFAIRS में ये देखा जा रहा है कि दो शोधकर्ता वसंत शिंदे साहब और दूसरे हैं नीरज राय साहब, इन दोनों का ये कहना है कि राखीगढ़ी जो कि बहुत बड़ी हड़प्पा की एक्सकवेशन साइट है हरियाणा में, वहाँ के जितने भी लोगों का जो डीएनए मिला है उसमें ये ऐसा पता चल रहा है कि किसी भी प्रकार के विदेशी मध्य एशियाई लोगों का कोई डीएनए नहीं मिला है। और इससे हम कंप्लीटली ये बात को खारिज कर सकते हैं कि किसी प्रकार की आर्यन आक्रमण की कोई बात पहले हुई थी। बात दरअसल ये है, अंग्रेजों ने हमारी इतिहास में ये विचारधारा डाल दी थी कि मध्य एशिया से कुछ आक्रांता आए और वो यहाँ पर आकर बस गए और वही खुद को आर्य बोलने लगे। ये बात अब साफ-साफ रूप से खारिज कर दी गई है। इस डीएनए स्टडी में ये भी पता चला है कि जो यहाँ पर तिब्बत और नेपाल के जो और कश्मीर के जो इलाके हैं, जो एकदम सर्द इलाके हैं, वहीं के ही लोग बाद में मेनलैंड इंडिया में आए और वहाँ पर उन्होंने ही अपना वैदिक जो संस्कृति है उसका आगे विकास किया। इन दोनों रिसर्चर्स का ये भी कहना है कि जो वैदिक काल जो था वो संपूर्ण रूप से घरेलू लोगों द्वारा विकसित किया गया था और उसमें बहुत ही सीमित मात्रा में, बहुत ही कम एक्सटर्नल कांटेक्ट के कोई एविडेंस आपको देखने मिलते हैं। सवाल ये है, ये डीएनए स्टडी कहाँ से पता चली, कैसे डीएनए, कहाँ से डीएनए लिया गया? ये डीएनए लिया गया माइटोकॉन्ड्रियल डीएनए, जो सेल्स में जो माइटोकॉन्ड्रिया होता है, power house of the cell, जो हमारे बॉडी में जो केमिकल सब्सटेंसेस को लेता है और उसको एटीपी एनर्जी में कन्वर्ट करता है ताकि हमारी बॉडी को एनर्जी मिल सके, इसी का डीएनए का स्टडी किया गया। इन दोनों रिसर्चर्स ने जब ये माइटोकॉन्ड्रियल डीएनए जब इसे स्टडी किया तो इन्होंने ये पाया कि इसमें बहुत ही कम मात्रा में विदेशी एलिमेंट है, लेकिन मोटे-मोटे रूप से ये डीएनए क्लियरली घरेलू लोगों का है, स्वदेशी लोगों का है। इस स्लाइड में आप ये देख सकते हैं कि कितने मेहनत से लोग इस पूरे के पूरे इलाके की खुदाई कर रहे हैं और यहाँ पर पुरातत्व शोध कर रहे हैं। यही है राखीगढ़ी का इलाका। अदर इंफॉर्मेशन में जरा देखते हैं। वसंत शिंदे का ये कहना है कि राखीगढ़ी में जो समाधि लेने का, दफन करने का जो तरीका पाया गया है वो बहुत ही सिमिलर है अर्ली वैदिक पीरियड के लोगों के तरह। अर्ली वैदिक पीरियड या ओवरऑल वैदिक पीरियड को हम ऋग्वैदिक काल भी कहते हैं, क्योंकि यहाँ पर हम देखते हैं कि यहाँ पर ऋग्वेद लिखी गई। यहाँ पर जो मटके पाए गए हैं, यहाँ पर जो कंस्ट्रक्शन में जो ईंटें पाई गई हैं और यहाँ पर जो, जो स्वस्थ डीएनए हमें पाया गया है यहाँ के हड्डियों के अवशेषों से, उससे ये पता चलता है कि यहाँ पर एक बहुत ही वेल डेवलप्ड नॉलेज सिस्टम था जो आगे चलकर वैदिक काल बन गया। यहाँ पर यह भी पता चलता है कि कुछ समाधि की मतलब जो तरीके थे, जो कुछ जो कुछ कुछ रिचुअल्स थे, उससे ये पता चलता है कि यहाँ पर हजारों सालों से एक कंटिन्यूअस, एक बहाव की तरह यहाँ पर सभ्यता चली आ रही है। यहाँ पर बीच में कोई भी काट छांट नहीं हुई है। इस स्लाइड में आपको एक एरियल व्यू देखने को मिलेगा राखीगढ़ी का। देखिए यहाँ पर साइंटिस्ट यहाँ पर बहुत ही शिद्दत के साथ यहाँ पर स्केलेटल रिमेन्स को स्टडी कर रहे हैं, एक्सकवेट कर रहे हैं अलग-अलग स्पॉट्स में। हमें एक और चीज देखने को मिलती है कि इन दोनों रिसर्चर्स का ये कहना है कि यहाँ पर जितने भी स्केलेटन्स पाए गए उनमें कोई खास कट्स या कोई भी ऐसे जंग के निशान नहीं पाए गए हैं वहाँ के स्केलेटन्स में, जिससे ये पता लगाया जा सके, जिससे ये अनुमान लगाया जा सके कि यहाँ पर पुराने ज़माने में कोई जंग हुई होगी। जितने भी यहाँ पर जो कुछ भी यहाँ पर सुराग पाए गए हैं, यहाँ पर जो भी सबूत पाए गए हैं, उससे यही पता चलता है कि यहाँ के लोगों की जो जो इम्यूनिटी थी, जो हेल्थ थी उनका, जो उनका स्वास्थ्य था, वो बहुत ही अच्छा था और उनके पास एक बहुत ही बेहतरीन नॉलेज सिस्टम था, ज्ञान तंत्र।
हालांकि आगे चलकर आप देखते हैं कि यहाँ पर कुछ बीमारियां जरूर हुई लोगों में, कि यहाँ पर लोगों की स्वास्थ्य सेवाएं शायद खराब हो गई, इसलिए उनकी हेल्थ डिक्लाइन हो गई। यहाँ पर यह भी पता चला कि दांतों का जब डीएनए लिया गया जिसमें कोई इन्फेक्शन नहीं है, बोन्स भी सही सलामत हैं और जो क्रेनियम है, जो स्कल की हड्डी है, वो भी बिल्कुल ठीक ठाक है। ऐसे किसी भी प्रकार के मध्य एशियाई जेनेटिक्स यहाँ पर डिस्कवर नहीं हुए। हाँ, हालांकि ईरानी लोगों के मतलब जो कुछ डीएनए है वो ज़रूर इसमें पाया गया है, लेकिन इतना भी नहीं पाया गया कि जो ये बता सके कि यहाँ पर कोई आक्रमण हुआ था। हाँ, थोड़ा बहुत कांटेक्ट ज़रूर होता था यहाँ। इस स्लाइड में आप देख सकते हैं कि यहाँ पर फुल फ्लेजेड स्केलेटन्स हमें डिस्कवर किए गए हैं, पॉट्स डिस्कवर किए गए हैं, कुछ कंटेनर्स डिस्कवर किए गए हैं राखीगढ़ी से। यहीं से ही इन दोनों रिसर्चर्स ने ये डीएनए, ये माइटोकॉन्ड्रियल डीएनए हासिल किया था। यह है आपका होमवर्क स्टूडेंट्स। आपको तीन चीज़ों के ऊपर 50-50 वर्ड्स लिखने हैं। सरस्वती जो नदी अब जो पाई गई है उसके कुछ अवशेष पाए गए हैं हरियाणा के आसपास घग्गर नदी के नीचे, और ये पता लगाया है फिजिकल रिसर्च लेबोरेटरी अहमदाबाद ने। दूसरा आपको 50 वर्ड्स लिखने हैं कि आईआईटी खड़गपुर की की रिसर्च, जिसमें ये कहा गया कि 900 साल के सूखे की वजह से इंडस वैली समाप्त हो गई। और तीसरा 50 वर्ड्स आपको लिखना है Birbal Sahni institute of paleo sciences पर। हमारा Archaeological Excavations का संपूर्ण टॉपिक हो चुका है। अब हम लोग नए नेक्स्ट टॉपिक पे आगे बढ़ेंगे, जिसे कहते हैं Sculpture, मूर्तिकला। Sculpture में पहला CURRENT AFFAIR है life size Bodhisattva stucco statue found in Phanigiri, Telangana. Telangana के फणिगिरी में जीवन आकार बोधिसत्व प्लास्टर प्रतिमा पाई गई। फणिगिरी एक बहुत ही प्रमुख बौद्ध स्थल है तेलंगाना में। ये पुराने जमाने में सातवाहन रियासत और इक्ष्वाकु रियासत के अधीन था। यहाँ पर अन्य अवशेष भी पाए गए हैं, जैसे कि महास्तूप, चैत्यगृह इत्यादि।
फ्रेंड्स, ये है वो मूर्ति, भगवान बोधिसत्व की मूर्ति जो फणिगिरी में पाई गई है। बोधिसत्व मैं बता दूं, वो भगवान श्री गौतम बुद्ध जी का अवतार होते हैं अगले जन्म में। आने वाले जन्मों में ये वो सभी लोग हैं, ये वो सभी देवी देवता हैं जो अभी सिर्फ बोधिसत्व के स्तर पर हैं। ये अगले जन्म में बुद्ध बन जाएंगे, इनको संपूर्ण ज्ञान का बोध हो जाएगा। इस स्लाइड में आप ये देख सकते हैं कि फणिगिरी में हमें और क्या-क्या मिला है। हमें यहाँ पर एक चंद्रशिला पाई गई है। चंद्रशिला एक बहुत बड़ा पत्थर है जिसमें हमें बौद्ध कारीगरी देखने को मिलती है। हमें यहाँ पर कुछ विहार गुफाएं भी मिली हैं। हमें यहाँ पर एक छह स्तंभों वाला मंडप भी मिला है। यहाँ पर हाथी के चिन्ह वाले हमें यहाँ पर बहुत सारे कॉइन्स पाए गए हैं। यहाँ पर हमें एक महातलवर सिक्का भी पाया गया है जिसमें एक घोड़े का चिन्ह है और उसमें उज्जैनी निशान भी पाया गया है। यहाँ पर हमें और दूसरे चीजें भी पाई गई हैं जिसमें कीलें, मोती और तमाम दूसरे प्रकार के प्लास्टर की मूर्तियां पाई गई हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, इस स्लाइड में आप देख सकते हैं कि ये एक स्तूप है। ऊपर की छत तो अब टाइम के साथ अब नहीं रही, लेकिन इसका बेस अभी भी मौजूद है। ये स्तूप तकरीबन डेढ़ से दो हजार साल पुराना है। दूसरे फोटो में आप देख सकते हैं यहाँ पर एक बहुत ही खूबसूरत स्टूको प्लास्टर आपको देखने को मिलता है। ये ऐसे प्रकार के प्लास्टर्स, उभरे हुए प्लास्टर्स हम आज भी काफी लोगों के घरों में देखते हैं। बहुत ही खूबसूरत ऐसे प्लास्टर किए गए हैं। दूसरा CURRENT AFFAIRS है Jyeshtha Devi idol discovered in Kolli hills Tamil Nadu. Jyeshtha Devi मूर्ति की खोज तमिलनाडु के कोल्ली पहाड़ी में हुई है। दसवीं शताब्दी की ज्येष्ठा देवी की एक मूर्ति पाई गई है तमिलनाडु में। ऐसा कहा जाता है कि ये मिस फॉर्च्यून की देवी हैं, दुर्भाग्य की देवी। इनका जो पूजन हुआ करता था सिर्फ महिलाएं करती थी ताकि उनके फैमिली से किसी भी प्रकार का दुर्भाग्य दूर रह सके। इनका पूजन सिर्फ घरों से दूर के इलाके में ही होता था।
ज्येष्ठा देवी का जो पूजन है, हमें ये दो प्रमुख शिलालेखों पर देखने को मिलता है। ये दोनों शिलालेख तकरीबन एक हज़ार साल पुराने हैं। पहला शिलालेख आपको देखने मिलता है सुब्रमण्यम मंदिर में, जो मदुरई में है, और दूसरा शिलालेख है अरप्पालीश्वरर मंदिर, जो कोली हिल्स में है, नामक्कल में। फ्रेंड्स, इस स्लाइड में हम ज्येष्ठा देवी जी के आइडल को हम देख सकते हैं। ये जो सेकेंड आइडल है यहाँ पर डार्क ग्रे रंग का, यही है वो आइडल जो पाया गया है। ये जो दूसरा जो आइडल है जो पहले बॉक्स में हमें देखने मिलता है, ये ऑलरेडी किसी मंदिर में एस्टेब्लिश्ड है। अन्य जानकारी, ये जो आइडल पाया गया है, जो मूर्ति पाई गई है, ये तकरीबन 67 सेंटीमीटर हाइट में है और 60 सेंटीमीटर चौड़ाई में है। ज्येष्ठा देवी के जो बाल हैं वो दरअसल ऐसे लटके हुए हैं और उनके चेहरे पर तिलक है। उनके निकट में एक बैल की तरह दिखने वाला आदमी है जिसका नाम है कुलीगन या मंथन, और उनके दूसरे निकट में उनकी बेटी मंथई है। एक कौवा भी उनके नीचे बैठा हुआ है। तो फ्रेंड्स, हमारा Sculpture का भी जो टॉपिक है वो समाप्त हो चुका है और ये है आपका Sculpture से रिलेटेड आपका होमवर्क। आपको लज्जा गौरी जी के आइडल जो अभी मिले हैं कर्नाटक में, उसके ऊपर 50 वर्ड्स लिखने हैं। छतरपुर में पाए गए मूर्तियों पर आपको 50 वर्ड्स लिखने हैं। भगवान ऋषभनाथ जी की जो मूर्ति पाई गई है तेलंगाना में, उसके बारे में लिखना है। और तमाम अन्य हमें जितने भी मूर्तियों से संबंधित जो भी खास खास जो भी न्यूज़ हैं अभी, उनके बारे में आपको लिखना है। सो फ्रेंड्स, ये वीडियो लेक्चर यहीं समाप्त होता है। आशा करता हूं कि आपको मेरा ये पहला वीडियो लेक्चर बहुत पसंद आया होगा। होमवर्क पूरी ईमानदारी से कीजिए, सिर्फ लेक्चर देखने से आपको पूरा बेनिफिट नहीं मिलने वाला। कोई डाउट हो या फिर कोई सुझाव हो तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलेंगे एक दूसरे वीडियो लेक्चर में कुछ नए टॉपिक्स के साथ। Thank you.